Hello everyone, welcome back to graduation study. आज हम पढ़ेंगे द्विबीजपत्री मूल की संरचना। आज हम देखेंगे कि ये हमारे पास एक मूल है, ठीक है, इसको हम काटेंगे और हम इसे कैसे काट लेंगे, अनुप्रस्थ काट लेंगे और इसकी हम क्या करेंगे, आंतरिक संरचना के बारे में अध्ययन करेंगे। जब हम इसे काटेंगे तो हमें ये इस प्रकार से गोल दिखाई देगी। ये एक प्रकार से आउट लेयर या हमारी बाहर त्वचा बन जाएगी और ये एक प्रकार से हमारे ये मूल रोम बन जाएंगे, ठीक है। अब हम इसकी जो आंतरिक संरचना का अध्ययन करेंगे तो हम उसमें इतने से पार्ट को लेंगे, इस पार्ट की हम आंतरिक संरचना देखेंगे। तो हम देखेंगे मूल की आंतरिक संरचना। तो हम देखते हैं कि सबसे पहले हम क्या पाई जाती है हमारी बाह्य त्वचा। तो हम लिखेंगे यहाँ पर कि द्विबीजपत्री संरचना में सबसे पहले ऊपरी जो सतह होती है उसे हम क्या बोलते हैं, बाह्य त्वचा। ये हमारी बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचा को हम क्या बोलते हैं, एपिडर्मिस या एपिब्लेमा, ठीक है। अब हम चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं कि हमारी ये बाह्य त्वचा है, ठीक है, और ये कितने स्तर की है, एक स्तर की है। तो हमने यहाँ पर क्या लिखा है कि एक स्तर की है और इसमें क्यूटिकल तथा रंध्र अनुपस्थित होते हैं। क्यूटिकल क्या होती है, जो बाह्य त्वचा होती है उसके ऊपर एक लेयर होती है, तो यहाँ पर कोई लेयर है नहीं है, इससे क्या हुआ कि क्यूटिकल अनुपस्थित है। और यहाँ पर कोई रंध्र मतलब कि यहाँ खाली जगह जो होती है उसे हम रंध्र बोलते हैं, तो यहाँ पर रंध्र भी अनुपस्थित है। तो इसलिए कहा गया है कि एकल स्तरीय मतलब एक स्तरीय और क्यूटिकल तथा रंध्र की अनुपस्थिति होती है, क्योंकि यहाँ पर क्यूटिकल और रंध्र अनुपस्थित है, ठीक है। अब जो हमारे ये मूल रोम है वो कैसे होते हैं, एकल कोशिकीय, क्योंकि हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि जो हमने मूल का संरचना देखे थे कि जो मूल में जो मूल रोम होते हैं वो कैसे होते हैं, एकल कोशिकीय, और जो तने में होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, ट्राइकोम, वो कैसे होते हैं, बहुकोशिकीय। यहाँ पर हम एक पॉइंट और देख सकते हैं कि जो हमारी बाह्य त्वचा है, ठीक है, उसमें से आ, कुछ कोशिका क्या परिवर्तित होकर किसका निर्माण करी है, मूल रोम का। सारी कोशिकाओं ने तो निर्माण नहीं करी है, तो हम कह सकते हैं कि जो विशिष्ट प्रकार की कोशिकाएं होती हैं जो परिवर्तित होकर किसका निर्माण करती है, मूल रोम का, इसे हम क्या बोलते हैं, ट्राइकोब्लास्ट कोशिकाएं। यहाँ पर हमने वही नोट किया है कि ये ट्राइकोब्लास्ट किसे कहेंगे कि जो कोशिका होती है बाह्य त्वचा की, कुछ कोशिकाएं जो बाह्य त्वचा की कोशिका जो परिवर्तित होकर मूल रोम बनाती है, ये जो कोशिका परिवर्तित होकर क्या बना रही है, मूल रोम बनाती है, इसे ही हम क्या बोलते हैं, ट्राइकोब्लास्ट कोशिकाएं। अब हम इसके आगे देखेंगे तो हमें ये क्या दिख रही है, बहुत सारी स्तरें दिख रही हैं और इनमें क्या दिख रहा है, ये छोटा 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 ये अंतरकोशिकीय अवकाश दिख रहा है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि वल्कुट में क्या पाई जाती है, बहुस्तरीय सतह। ये क्या एक से ज़्यादा है तो हम इसे क्या बोलेंगे, बहुस्तरीय सतह। अब हमारे मन में क्वेश्चन आएगा कि बनती किससे है, जिसे हम क्या बोलेंगे, ये हमारा है वल्कुट, ये वल्कुट। तो इससे क्या स्पष्ट हुआ कि ये बहुस्तरीय सतह होती है ना, और क्या होता है, ये किससे बना होता है, तो मृदुतक पैरेन्काइमा कोशिकाओं से बना होता है, ठीक है। मृदुतक को हम क्या बोलते हैं, पैरेन्काइमा कोशिकाएं। ये हमने कहाँ पढ़े थे, भरण ऊतक में पढ़े थे हमने, भरण ऊतक का ही भाग था हमारा वल्कुट, तो यहाँ पर ये वल्कुट।
जिनमें क्या होता है, अंतरकोशिकीय अवकाश पाया जाता है। जैसे कि हमने पहले बताया था कि जो वाइट वाइट जो हमें दिख रहे हैं ये खाली स्थान, इसे हम क्या बोलते हैं, अंतरकोशिकीय अवकाश। अब हम यहाँ देखते हैं कि वल्कुट के नीचे एक सतह पाई जाती है, उसे हम क्या बोलते हैं, अंतस्त्वचा। हम लिखेंगे यहाँ पर कि वल्कुट की सबसे सबसे अंदर की स्तर को अंतस्त्वचा कहते हैं या एंडोडर्मिस कहते हैं। और इसमें हम देख रहे हैं कि कोई पदार्थ भरा है, मतलब कि अंतरकोशिकीय अवकाश जो होता है वो भरा होता है। अब हम यहाँ देखेंगे कि अंतरकोशिकीय अवकाश किससे भरा होता है, उसे कहते क्या है। तो क्या कहते हैं कि अंतस्त्वचा में अंतरकोशिकीय अवकाश किसके कारण भर जाता है, सुबेरिन के जमाव के कारण भर जाता है। अब ये सुबेरिन क्या होता है, सुबेरिन एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। जब ये सुबेरिन यहाँ पे भर जाता है तो किसका निर्माण करता है, कुछ पट्टिकाओं का निर्माण करता है। और इन पट्टिकाओं को किसने देखा था, एक केस्पेरी नामक के वैज्ञानिक ने देखा था, जिससे क्या होता है, इन केस्पेरी पट्टिकाओं का निर्माण होता है। ये जो अनुप्रस्थ भी होती हैं, अनुप्रस्थ, और ये अनुलंबी भी होते हैं। अब हम देखेंगे वल्कुट के नीचे क्या आता है, परिरंभ, जिसे हम बोलते हैं पेरिसाइकल। ये जो बीच में जगह है, ये इतनी जगह, ये और ये, ये और ये, ये क्या है हमारा परिरंभ, जिसे हम बोलते हैं पेरिसाइकल। ये भी क्या होता है, ये भी मृदुतक पैरेन्काइमा कोशिकाओं से बनी होती है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, कुछ स्तरों से बना होता है, क्योंकि कुछ होती है, बहुत ज़्यादा भी नहीं होती और ना एकल होती है, तो हम इसे बोल सकते हैं कि कुछ स्तरों से बना होता है। अब हमारे मन में एक क्वेश्चन आता है कि परिरंभ भी मृदुतक कोशिकाओं या पैरेन्काइमा से बना होता है और यहाँ वल्कुट भी मृदुतक या पैरेन्काइमा से कोशिकाओं से बना होता है। तो हम इनमें कैसे समझेंगे कि इसमें अंतर क्या है? तो इसमें अंतर ये है कि जो इनकी मतलब किनकी परिरंभ या पेरिसाइकल की कोशिकाएँ मृदुतक कोशिकाएँ क्या होती हैं, मोटी भित्ति वाली होती हैं, और यहाँ वल्कुट की जो होती है वो पतली भित्ति वाली होती है। इसमें ये डिफरेंस है। अब हम देखेंगे मज्जा के बारे में। मज्जा जिसे हम बोलते हैं पित्त। एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये भी है कि यह भी पैरेन्काइमा कोशिकाओं से बनी होती है। हमारे लिए याद करना अच्छा मतलब कि ईजी होगा कि द्विबीजपत्री में जितनी भी कोशिकाएं होती हैं वो सारी किससे बनी होती हैं, हाँ, सारी पैरेन्काइमा से बनी होती है, बस थोड़ा थोड़ा सब में अंतर होता है। अब इसमें अंतर कैसा होगा कि अब ये हमारी मूल भी मज्जा भी होती है, किसमें पाई जाएगी, द्विबीजपत्री मूल में अलग पाई जाएगी और एक बीजपत्री मूल में अलग पाई जाएगी। हम किसकी बात कर रहे हैं अभी फ़िलहाल, हम बात कर रहे हैं द्विबीजपत्री मूल की। तो द्विबीजपत्री मूल में जो मज्जा वो कैसी होती है, यहाँ पे क्या है, मज्जा अस्पष्ट और छोटी है। और इसी का उल्टा जब हम देखेंगे एक, एक बीजपत्री मूल में तो उसमें हमें दिखाई देता है कि उसमें जो मज्जा होती है वो अधिक बड़ी होती है और स्पष्ट होती है। लेकिन द्विबीजपत्री में कैसी होती है, मज्जा अस्पष्ट व छोटी होती है। अभी तक हमने क्या पढ़ लिया कि हमने बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र पढ़ लिया, जिसमें क्या था, बाह्य त्वचीय थी, मूल रोम, ये सब थे, ठीक है। और फिर क्या था हमारा, वल्कुट, परिरंभ और मज्जा, ये किसके पार्ट है हमारे, भरण, भरण विभज्योतक के। और नेक्स्ट हमारा संवहन ऊतक, जिसके अंतर्गत मतलब ये संवहन ऊतक तंत्र, जिसके अंतर्गत क्या आएगा, संवहन ऊतक या संवहन मंडल। अब ये क्या होते हैं, अरिसंवहन मंडल होते हैं, मतलब कि हम जहाँ से भी काटें बराबर भागों में बढ़ जाते हैं।
और क्या है हमारा, इसमें जो जाइलम होते हैं उसमें कौन सी स्थिति पाई जाती है? बाह्य अधिदारुक। बाह्य अधिदारुक परिस्थिति क्यों? क्योंकि ये जो मेटाजाइलम होता है ये वाला, ये किसकी तरफ होता है? केंद्र की तरफ। और ये जो हमारा प्रोटोजाइलम है ये कहाँ होता है? परिधि की तरफ। तो हमने वही नोट किया यहाँ पर कि मेटाजाइलम केंद्र की तरफ और प्रोटोजाइलम परिधि की तरफ। तो ये स्थिति क्या कहलाई हमारी? बाह्य दारुक या एंडार्च भी हम इसे कहते हैं। और यहाँ पर अक्सर देखा जाता है कि यहाँ पर दो से चार संवहन मंडल मिलते हैं। जैसे कि ये हमारे क्या हो जाएंगे, ये हमारा फ्लोएम और ये हमारे जो रेड वाले वो जाइलम, फ्लोएम, जाइलम, तो एक और ये जाइलम और ये मतलब ये फ्लोएम, ये फ्लोएम और ये जाइलम। तो क्या है, मतलब कि चार है। तो हम इसे बोल सकते हैं कि ये जो हमारे संवहन मंडल वो कितने मिलते हैं? दो से चार मिलते हैं। तो वही हमने नोट किया कि दो से चार संवहन मंडल मिलते हैं। और एक हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जिसमें हमारे पास ये जाइलम है, इसकी आकृति कैसी है हमारी? बहुकोणीय है ये। तो हम नोट कर सकते हैं या कह सकते हैं कि जाइलम बहुकोणीय आकार का होता है, जो हमारे लिए नोट करने का पॉइंट है। तो इस प्रकार थी हमारी द्विबीजपत्री मूल की संरचना और उसका पूरा वर्णन। I hope friends आपको ये समझ में आया होगा। और हमारी मेरी आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि इससे इसको समझने से पहले आपको हमने जो पुराने वीडियो इसमें अपलोड किया हुआ है वो देखेंगे आप, तभी आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। और क्योंकि इसके लिए हमें पहले बेसिक जानना ज़रूरी है। अब हम इसे एक बार और रिवाइज़ कर लेते हैं कि ये सबसे ऊपरी जो त्वचा हमारी उसे क्या बोलते हैं? बाह्य त्वचा या आ, क्या बोल सकते हैं इसे, एपिडर्मिस, ठीक है। और ये मूल रोम है, उसके नीचे पाई जाती है वल्कुट जो बहुस्तरीय होती है। फिर उसके नीचे पाई जाती है अंतस्त्वचा जो वल्कुट की सबसे निचली स्तर होती है। फिर ये हमारा परिरम, ये हमारा फ्लोएम पिथ जिसे हम मज्जा भी बोलते हैं, और ये हमारा प्रोटोजाइलम और ये हमारा मेटाजाइलम। इस प्रकार से थी हमारी कंप्लीट द्विबीजपत्री मूल की संरचना। इसी प्रकार से हम देखेंगे एक बीजपत्री मूल की संरचना। दोस्तों देखा जाता है कि एक बीजपत्री मूल की शारीरिकी द्विबीजपत्री मूल के समान ही होती है, ये समान ही होती है ये और ये। इसमें सिर्फ अंतर क्या होता है, इसमें तीन अंतर पाए जाते हैं जो इस प्रकार है। उनमें जो संवहन मंडल होते हैं उनकी संख्या क्या होती है, छः से ज़्यादा होती है। जैसा कि यहाँ पर स्पष्ट है, यहाँ पर कितने हैं, टोटल आठ हैं। तो इससे स्पष्ट होता है कि क्या ये संवहन मंडल जो होते हैं उसकी संख्या क्या होती है, छः से ज़्यादा होती है। और ये जाइलम की आकृति गोलाकार होती है, ये है हमारे जाइलम, यहाँ पर कैसी है, गोलाकार। और यहाँ जो हमारे द्विबीजपत्री थे वहाँ पर कैसा था, बहुकोणीय। और यहाँ पर मज्जा बड़ी व स्पष्ट होती है, जैसे कि हमें यहाँ पर ये जो मज्जा है बड़ी दिखाई दे रही है और स्पष्ट समझ में आ रही है। तो फ्रेंड्स यही थे अंतर, मतलब कि एक बीजपत्री मूल में द्विबीजपत्री से। बाकी जो हमारी पूरी संरचना है, हम संरचना के बारे में, जैसे कि हमने द्विबीजपत्री की जो संरचना के बारे में पूरी डिटेल लिखी है, हम पूरी लिख सकते हैं। बस हमें चेंज कहाँ पर करना पड़ेगा, इन तीन चीज़ों में चेंज करना पड़ेगा। Thank you.